Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाली हूँ सिक्स मंथ बेबी गर्ल के लिए इस ब्यूटीफुल से फ्रॉक की कटिंग और स्टिचिंग दोनों। तो फ्रेंड्स, अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलना ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो इस बेबी फ्रॉक की कटिंग करने के लिए मैंने जो फैब्रिक का इस्तेमाल किया है वो मैं आपको बताती हूँ। मैंने लिया है लाइनिंग और ये है मेरा लाइक्रा का फैदर वाला फैब्रिक जिसको मैंने इसकी चोली में यूज़ किया है। तो सबसे पहले हम चोली को रेडी करते हैं। उसके लिए मैंने कॉटन की लाइनिंग को कट किया है। तो चलिए सबसे पहले कॉटन की लाइनिंग को ही कट कर लेते हैं। चोली का लेंथ मैंने लिया है 8.5 इंच और उसके बाद मैंने यहाँ पर स्ट्रेट लाइन बनाने के लिए एक मार्क लगाया है और आर्मोल मैंने लिया है 4.5 इंच। सिक्स मंथ बेबी गर्ल के लिए हम ये फ्रॉक बना रहे हैं। तो आपको कोई भी मेज़रमेंट नहीं लेना है और कोई भी आपको गुना या भाग नहीं करना है। तो जितने भी पॉइंट मैंने बनाए हैं उन सारे पॉइंट के ऊपर स्ट्रेट लाइन बना देंगे बिल्कुल इसी तरीके से। सबसे पहले हम सबसे ऊपर वाली जो लाइन है वहाँ पर शोल्डर लेंगे। तो साढ़े चार इंच का मैंने यहाँ पर शोल्डर लिया है और नीचे वाली लाइन से भी मैंने साढ़े चार इंच पर ही मार्क लगाया है। अब उसके बाद मैंने चेस्ट का निशान लगाया है साढ़े पाँच इंच पे और वेस्ट भी मैंने सेम लिया है साढ़े पाँच इंच। दोनों पॉइंट को मिला देंगे, मार्जिन भी उसी के साथ ले लेंगे। अब आर्मोल वाली स्ट्रेट लाइन बनाएंगे सबसे पहले और उसके बाद मैंने यहाँ पर हाफ इंच शोल्डर को डाउन कर लिया है। अब हम आर्मोल की शेप डालेंगे। तो जो हमारी शेप नॉर्मली होती है उसी शेप में हमें आर्मोल का शेप देना है। तो यहाँ पर मैंने आर्मोल शेपर का इस्तेमाल नहीं किया है। उसके बाद हम अपने अकॉर्डिंग गले की शेप दे देंगे। तो गले की जो चौड़ाई है सवा दो इंच है, तो गले की चौड़ाई सवा दो इंच ली है और गहराई मैंने तीन इंच लिया है। तो यहाँ पर दोनों पॉइंट को हमने शेपर से राउंड शेप में मिला दिया है। अब उसके बाद जो बैक वाला पार्ट है वहाँ पर हम एक से डेढ़ इंच की शेप डालेंगे, यानी कि डीप लेंगे हम बैक वाले पार्ट में। तो बैक वाले पार्ट का जो गला है वो थोड़ा सा कम डीप रखते हैं और फ्रंट वाले में ज़्यादा डीप रखते हैं। तो इस तरीके से फ्रंट और बैक पार्ट को हम जो हमारा मेन फैब्रिक है उसके ऊपर रख देंगे और यहाँ पर आर्मोल से गले तक हम एक सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों साइडों में सिलाई लगा दी है, गले वाली शेप में भी और आर्मोल में भी। और सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ पर इसको फैब्रिक को इस तरीके से सीधी तरफ पलट लेंगे। इससे क्या होगा, ना हमें आर्मोल में कोई भी पट्टी लगानी है और ना ही हमें कोई गला बनाना है। हमारा गला, आर्मोल और हमारा शोल्डर एक ही साथ रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने चोली रेडी कर ली है। फ्रंट और बैक दोनों पार्ट हमारे रेडी हो गए हैं। दोनों पार्ट को रेडी करने के बाद अब हम नीचे वाला पार्ट रेडी करेंगे। नीचे वाले पार्ट के लिए मैंने ये तीन फैब्रिक लिए हैं। सबसे पहले मैं लाइनिंग को बता देती हूँ। ये मैंने लाइनिंग लिया है।
और ये मेरा नेट है और ये मेरा मेन फैब्रिक है। तो तीनों की लेंथ मैंने 11 इंच रखी है। अब जो लाइनिंग है इसकी लंबाई मैंने दो मीटर ली है और नेट मैंने छः मीटर लिया है और उसके बाद जो मेन फैब्रिक है वो मेरा है तीन मीटर। तो ये जो स्ट्रेट लाइन है ये मैंने आपको मेज़रमेंट बता दिया है। उसके बाद इन तीनों में मुझे अटैच करना है ये जो हमारा वायर है, ये मैंने एक इंच चौड़ा वायर लिया है, वो मैं इन तीनों फैब्रिक में अटैच करूँगी। बिल्कुल इसी तरीके से आपको वायर को अटैच करना है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको एक पैर का मार्जिन लेके उसको पलट देना है। तो ये हमारी वायर नेट में भी मेन फैब्रिक में भी अटैच हो जाएगी। बिल्कुल इसी तरीके से आपको अटैच करना है। वायर को अटैच करने के बाद हम इसमें गैदर्स डालेंगे पूरे फैब्रिक में। गैदर्स के लिए मैं यहाँ पर गैदर्स वाले बूट का इस्तेमाल करूँगी। तो ये मैं बूट चेंज कर लेती हूँ और यहाँ पर गैदर्स वाला बूट मशीन में अटैच कर लेती हूँ। गैदर्स वाले बूट को इस्तेमाल करने के दो बेनिफिट्स होते हैं। पहला बेनिफिट्स, हमारा जो टाइम है उसकी बचत होती है, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट होता है और ऊपर से हमारी जो गैदर्स हैं वो बिल्कुल इक्वल और फिनिशिंग के साथ बनती हैं। तो दोनों बेनिफिट्स देखिए हमारे कितने काम आए हैं, हमारी गैदर्स बहुत अच्छे से बनी हैं। और उसी के साथ मैंने यहाँ पर वायर को भी अटैच कर दिया है मेन फैब्रिक में। तो ये हमारा जो सबसे ऊपर वाली लेयर है वो रेडी हो गई है। बिल्कुल इसी तरीके से नेट वाली लेयर को भी रेडी कर लेंगे। गैदर्स वाले बूट से हम इसमें गैदर्स डालेंगे और वायर को भी बिल्कुल वैसे ही अटैच कर देंगे जैसा मैंने आपको बताया है। तो यहाँ पर मैंने दोनों लेयर को रेडी कर लिया है और उसी के साथ मेरा जो चोली है ऊपर का वो भी मेरा रेडी है, मैंने फिटिंग का भी सिलाई लगा दिया है। अब क्या करेंगे, हम इन लेयर को रेडी करेंगे, अटैच करेंगे इसमें चोली में। तो चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरीके से आपको लेयर को चोली में अटैच करना है। तो यहाँ पर मेरा चोली रेडी है। अब उसके बाद सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो मेन फैब्रिक वाली लेयर हमने बनाई है उस लेयर को हम चोली में अटैच करेंगे। तो बिल्कुल आपको कैसे करना है, राउंड में आपको इसको अटैच करना है, कोई भी जॉइंट नहीं करना है, क्योंकि हमने जो लेयर बनाई है वो बिल्कुल राउंड में ही बनाई है और हमारी चोली भी बिल्कुल दोनों तरफ से सिलाई लगा के राउंड में ही है। तो ये हमने जो फर्स्ट वाली लेयर है उसको अटैच कर देना है। अब ये मैंने पूरा अटैच करना है, जो भी आपका कम या ज़्यादा हो रहा है वो उसी गैदर्स में आपको सही से कर देना है। अब उसके बाद दूसरी लेयर लगाएंगे हम यहाँ पर बिल्कुल इसी तरीके से जो हमारी नेट वाली लेयर है। अब आप देखिए कि चोली में हमारी दोनों लेयर अटैच हो गई हैं और हमारा फ्रॉक भी बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स अब आप मुझे बताएंगे कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी यूज़फुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और हाँ, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोस भी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली हैं और नए-नए टॉपिक पर वीडियो को बनाने वाली हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे ऐसी ही नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।